Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now आज है संडे, तो आज इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स तो पब्लिश नहीं होते, but important science and technology के आर्टिकल पब्लिश होते हैं, बट उसके साथ साथ इंपॉर्टेंट न्यूज़ भी पब्लिश होती है जो इंपॉर्टेंट रह जाती है। नाउ आज के पूरे डिस्कशन में क्या-क्या करने वाले हैं, इंडियन ओशियन रीजनल एसोसिएशन और रिम एसोसिएशन करेंगे, रुपे कार्ड स्कीम के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, और एनपीसीआई क्या होता है, एनपीसीआई के बेसिस पे UPSC ऑलरेडी बहुत बार क्वेश्चन बना चुका है, एटीएम से रिलेटेड भी और एनपीसीआई से, एलएसी है, सीबीआई है, ये सब डिटेल में हम डिस्कस करने वाले हैं। बट विदाउट मूविंग फर्दर आप टेलीग्राम ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, सर्च बॉक्स में टाइप कर सकते हैं at the rate P R publication, तो इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। यहाँ पर डेली के बेसिस पर एक मेंस की फ्री आंसर राइटिंग हम आपको करवाते हैं विथ एनालिसिस। और आप पीआर पब्लिकेशन के पेड कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। ईयरली प्लान है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, जिसमें पूरे एक साल तक 2022 तक date wise current affair the Hindu के नोट्स मिलेंगे, NCERT six twelve chapter wise notes, phone guidance आपको मिल जाता है, आंसर राइटिंग आपको मिल जाती है। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर गूगल पे या फ़ोन पे कर सकते हैं। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट टेलीग्राम में या व्हाट्सएप में सेंड करनी है, उसके बाद हम आपको अपने प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। पेमेंट करने के बाद कुछ तीन ग्रुप से आपको ऐड किया जाता है प्राइवेट स्टडी मटेरियल, जहां पर ऑलरेडी 800 से ज़्यादा मेंबर हैं, जहां पर डेली के बेसिस पर आपको नोट्स मिल जाते हैं पीडीएफ फॉर्म में। पेड ग्रुप डिस्कशन में डेली के बेसिस पे आपका आंसर राइटिंग कर सकते हैं और प्राइवेट करंट नोट्स के बेसिस पर टेक्स्ट फॉर्मेट में आपको नोट्स मिल जाएंगे। Now start करते हैं आज का न्यूज़ डिस्कशन। सबसे पहली जो न्यूज़ है, ease path for business, mister Modi ने ऐसा बोला। अभी यहाँ पर क्या होता है, मिस्टर मोदी स्टेटमेंट देते हैं और बहुत सारी चीज़ों में बात करते हैं कि किस तरह से सेंटर और स्टेट को कोऑर्डिनेट करके चलना पड़ेगा अगर भारत देश का विकास करना है तो। नीति आयोग की मीटिंग होती है जिसमें छह मेन इश्यू को उठाया जाता है। ये मेंस के लिए है कि कभी-कभी सॉल्यूशन आपसे पूछा जाता है कि कंट्री के डेवलपमेंट के लिए क्या-क्या करना चाहिए। तो उसमें से सबसे पहले भारत को मैन्युफैक्चरिंग पावर हाउस बनाना है, कृषि या खेती के बारे में सोचना है, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाना है, चाहे रोड हो गया चाहे डैम्स हो गया, accelerating human resource development, human resource development को एक्सेलरेट करना है, लोगों को स्किल देनी है, ये सबसे बड़ा मुद्दा आता है जिसमें आप skill India, digital, digital India ऐसी स्कीम से डाल सकते हैं। Improving service delivery at the grass root level, ये क्या है? Improving service delivery at grass root level, कहने का मतलब ये है, बहुत सिंपल सी बात है, अगर आप किसी रिमोट एरिया में रहते हैं, सपोज रूरल एरिया में, अब आपको क्या हो रहा है कि एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, आपको पाँच छः या दस किलोमीटर बैंक के बारे में, बैंक के पास जाना पड़ रहा है डिपॉजिट करने के लिए। अगर मैं कहूँगा कियोस्क है आपके पास, कियोस्क क्या होता है, ये बैंक सेटअप कर सकती है या सरकार सेटअप कर सकती है, एक छोटा सा ऐसा डिब्बा होता है, तो इस पर क्या होगा, ये हर एक गांव में सेटअप किया जा सकता है।
अब जो बैंक मित्र होते हैं, आप भी एक बैंक के मित्र बन सकते हैं एज ए, अगर सिविल सोसाइटी में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो कियोस्क को ऑपरेट करके उन महिलाओं का पैसा जमा कर सकते हैं, उन पुरुषों का पैसा जमा कर सकते हैं जिनको बैंक जाना पड़ता है जमा करने के लिए। तो सर्विस डिलीवरी हो सकती है ग्रास रूट लेवल पे, हेल्थ और न्यूट्रिशन पे ध्यान देना है। तो ये सब सिर्फ ये मेंस के लिए है, प्रीलिम्स के लिए ये न्यूज़ बिल्कुल भी नहीं है। तो अपने स्टेटमेंट में इन सब चीज़ों की बात की गई। ओके, तो आप ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या नोट्स बना सकते हैं कि अगर भारत को किसी एरिया में और ज़्यादा डेवलपमेंट करने की ज़रूरत है तो आप इस पॉइंट को ऐड कर सकते हैं। Now next है उन्नाव विक्टिम। अब हुआ क्या था, यहाँ पर एक पर्सन ने तीन लोगों को पॉइजन दे दिया। आप कहेंगे सर आज तो क्रिमिनल न्यूज़ पढ़ा रहे हैं आप, आप तो कहते हैं पॉलिटिकल और क्रिमिनल न्यूज़ आएंगी ही नहीं, नहीं आती हैं। बट यहाँ पर एक टर्म बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सीबीआई, तो उस पर उन्होंने जांच मांगी सीबीआई की कि यार सीबीआई की जांच होनी चाहिए। आपसे कभी भी उन्नाव वाला ये क्रिमिनल न्यूज़ कभी पूछी नहीं जाएगी, ना ही इंटरव्यू में, ना ही प्रीलिम्स में, ना ही मेंस में। बट सीबीआई पूछा जाएगा कि सीबीआई के डायरेक्टर कैसे अपॉइंट होते हैं। इस पूरे न्यूज़ का पढ़ाने का मेरा एम यही है कि सीबीआई आप जान लो, आप क्रिमिनल न्यूज़ मत जानो। ओके, मेरा कोई एम नहीं है कि किसने किसको पॉइजन दिया, पॉइजन में तीन लोगों को दिया तो दो ही लोग क्यों मरे, ठीक है, ऐसा कोई एम नहीं है। बट यहाँ पर सीबीआई है, central bureau of investigation. CBI है क्या? सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन एक प्रीमियर पुलिस एजेंसी है भारत में और department of personnel, ministry of personnel, pension and public grievances के अंदर आती है। डायरेक्ट पीएमओ ऑफिस के अंदर आएगा ये सब चीज़ें। नोडल पुलिस एजेंसी है और सबसे अच्छी बात यह है कि अगर यार 100% केस आ रहे हैं तो 65 से 70% तक केसेस सॉल्व हो जाते हैं। तो सभी लोग इसलिए सीबीआई की डिमांड करते हैं। बट एक्चुअल में ये है कि यार सीबीआई के जो डायरेक्टर हैं वो अपॉइंट कैसे होते हैं, ये सबसे ज़्यादा मुद्दा पूछा जाता है। 2014 तक क्या होता था, जो सीबीआई के डायरेक्टर होते थे वो Delhi special police establishment act के बेसिस पर ही उनको अपॉइंट किया जाता था। जैसे दिल्ली के कमिश्नर हो गए, ये सब मतलब जो दिल्ली का प्रोविज़न चलता है उनके बेसिस पे। बट उसके बाद होता क्या है, 2014 में लोकपाल एक्ट ये कहता है कि यार एक कमेटी बनानी चाहिए क्योंकि यार सीबीआई के डायरेक्टर बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करते हैं हर एक मैटर में, तो थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए इनका जो अपॉइंटमेंट है। पहले क्या होता था, डीएसपी एक्ट के बेसिस पर यार किसी को भी अपॉइंट किया जा सकता था, बट यहाँ पर अभी क्या है, 2014 में लोकपाल एक्ट आता है, वो बोलता है एक कमेटी बनाएंगे, कमेटी डिसाइड करेगी कि किसको सीबीआई का डायरेक्टर बनाना है। और कमेटी में लोग कौन होंगे सोचो। सबसे पहले जो हेड करेंगे पीएम है। अब इनको इन्फ्लुएंस करना बहुत बड़ी बात हो जाती है।
चलो एक पर्सन को आपने इन्फ्लुएंस कर भी लिया सीबीआई के डायरेक्टर, क्योंकि सीबीआई का डायरेक्टर छोटी बात नहीं है। सोचो कितने बड़े बड़े केसेस होते हैं, चाहे इकोनॉमिक क्राइम तो वो तो ईडी देखती है, बट बहुत बार मर्डर क्राइम होते हैं और दूसरे भी क्राइम्स होते हैं जिसमें सीबीआई डायरेक्टर का बहुत बड़ा रोल होता है। तो उसके लिए कमेटी है जिसके हेड होंगे पीएम, लीडर ऑफ अपोजिशन होंगे या leader of single largest party होंगे, या तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो सकते हैं या सुप्रीम कोर्ट के जज हो सकते हैं। तो ये क्या होगा, इनकी कमेटी डिसाइड करेगी कि किसको सीबीआई का डायरेक्टर बनाना है। फिर होम मिनिस्ट्री कुछ लिस्ट भेजती है कि हाँ ये ये कैंडिडेट हैं और उसके बाद इनको चुना जाता है। उनका साल होता है दो साल और सीवीसी एक्ट 2003 के बेसिस पर इनके प्रोविज़न लिखे गए हैं। Now next news आती है India China hold another round of talks. अब ये हमारा चल रहा है यार ninth eighth tenth tenth round of corps commander talk चल रही है। क्यों चल रही है आप सबको पता है, इंडिया और चाइना के बीच में जो स्टैंड ऑफ चल रहा है उसमें जो डिस्प्यूट है उसको रिजॉल्व करने के लिए कहाँ पर डिसएंगेजमेंट कहाँ पर चल रहा है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में। तो हालांकि मैं बहुत बार करा चुका हूँ, फिर भी एलएसी को दोबारा करा देता हूँ। ये आपके लिए रिवीजन है। एलएसी इंडिया और चाइना के बीच में बॉर्डर होता है तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर का। अनफॉर्चुनेटली पूरा जो बॉर्डर है डिस्प्यूटेड है और जो लाइन है वो मैकमोहन लाइन है जो डिमार्केट करती है। उन्नीस सौ तेरह में British India government tripartite conference रखती है जिसमें इंडिया, तिब्बत इन सब की बाउंड्री बताई जाती है। बट होता क्या है, उन्नीस सौ सत्तावन में चाइना अक्साई चीन वाला रीजन ऑक्यूपाई कर लेती है। इसके विरोध में भारत क्या करती है, अपोज करती है और उन्नीस सौ बासठ का युद्ध हो जाता है। अक्साई चीन ऑक्यूपाई करने के बाद चलो ऑक्यूपाई कर लिया, फिर यहाँ पर रोड वगैरह बनाने लग जाती है चाइना। तो उन्नीस सौ बासठ में क्या होता है, युद्ध हो जाता है और जहाँ तक हमारे इंडिया के ट्रुप्स और चाइना के ट्रुप्स पहुंचते हैं, जो मिलिट्री हेल्ड लाइन बनती है उसी को एलएसी बोला जाता है। तो क्या ऐसे जो अभी भी डिस्प्यूट हैं उनको रिजॉल्व करने के लिए क्या पहले भी कोशिश की जा चुकी है? यस, 1976 से लेके 1981 तक हमारे हाई लेवल बॉर्डर टॉक्स पहले से भी होती रही थी। 1988 में खुद प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी जी चाइना जाते हैं और डिस्प्यूट को सॉल्व करने के लिए। 1993 में maintenance of peace and tranquillity बनाए रखने की बात करते हैं एग्रीमेंट। ओके, 2003, 2009 फिर रिसेंटली अजीत डोभाल जी जाते हैं। तो ऐसा अभी डिसएंगेजमेंट की प्रोसेस भी चल रही है। तो यही पूरा एलएसी का मुद्दा है। Now next है हमारा Greta Thunberg, Swedish climate activist हैं ग्रेटा थनबर्ग। अब आप सबको पता है दिशा रावी बाईस साल की एक्टिविस्ट हैं भारत की और उनको अभी सेडिशन चार्ज के लिए अरेस्ट किया हुआ है। हुआ क्या था, बहुत सिंपल है, जब फार्मर प्रोटेस्ट चल रहा था तो उस समय दिशा रावी का पर ये आरोप लगाए जा रहे हैं कि एक डॉक्यूमेंट है तो उस डॉक्यूमेंट को उन्होंने एडिट करके एक्टिविस्ट को शेयर किया, जो ग्रेटा थनबर्ग ने भी शेयर किया था, बाद में उसको डिलीट करना पड़ा। ओके, मतलब ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में नॉर्मल प्रोटेस्ट के बारे में लिखा था, ऐसा बोला जा रहा है कि दिशा रावी ने इसको एडिट करके इसी को टूल किट कॉन्स्पिरेसी या टूल किट कॉन्स्पिरेसी बोला जा रहा है, ठीक है, टूल किट कंट्रोवर्सी इसको बोला जा रहा है। तो इस पे क्या है कि पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट को एडिट करके आपने दूसरे एक्टिविस्ट को शेयर करने को बोला। ओके, पर हालांकि यहाँ पर अभी बोला जा रहा है कि right to peaceful protest is a non negotiable human right और फंडामेंटल राइट भी है, कि freedom of speech, right to peaceful protest, assembly non negotiable human right है, मानव अधिकार है, और ये कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी का एक पार्ट है। ओके, तो अभी ग्रेटा थनबर्ग ने किसके सपोर्ट में बोला, एक ट्वीट भी उन्होंने किया, stand with Disha Ravi. Okay, ये आपको पता होना चाहिए ये चल क्या रहा है मुद्दा, टूल किट कॉन्स्पिरेसी वाला केस है ये। Now next, आपने सुना होगा पेमेंट गेटवे। आप बोलते हो कभी आपके एटीएम के ऊपर लिखा है मास्टर कार्ड और कभी आपके एटीएम कार्ड के ऊपर लिखा है रुपे कार्ड, तो ये पेमेंट गेटवे होते हैं। अगर मैं बोलूँगा आप यूएसए जा रहे हैं तो बहुत बार जो होता है इंटरनेशनल पेमेंट गेटवे होते हैं, जैसे मास्टर कार्ड हो गया, आप कहीं पर भी जाएँ तो वो चल जाएगा। पॉइंट ऑफ सेल होता है ना, आप चाहे आ, पेट्रोल भरवा रहे हैं तो उनसे बोलेंगे कार्ड स्वाइप कर लो, कहीं पर टोल कटवा रहे हैं कार्ड स्वाइप कर लो, कहीं पर शॉप पे जा रहे हैं पॉइंट ऑफ सेल मशीन लगी रहती है, है ना, छोटी सी स्वाइपिंग मशीन लगी रहती है, तो उस पर जो कार्ड स्वाइप करते हो वो पेमेंट गेटवे की वजह से होता है। अब बहुत सारे पेमेंट गेटवे हैं। भारतीय अगर मैं बात करूं तो रुपे, ठीक है, भारतीय कौन सा है, रुपे कार्ड। बाकी जो इंटरनेशनल वो हैं कौन से, मास्टर कार्ड हैं। आपने मास्टर कार्ड सुना होगा, वीज़ा सुना होगा, ये पेमेंट गेटवे होते हैं। पेमेंट गेटवे कहने का मतलब एक बैंक है, एक बैंक है, ये दूसरा बैंक है, बीच में इंटरमीडिएटरी है, तो एक एटीएम ये इश्यू करेंगे। अब होता क्या है, बहुत सिंपल है, तो जो बैंक वाले होते हैं ना, बैंक वाले होते हैं, हर एक को अपना कार्ड नहीं दे सकते। अब हर एक को अपना कार्ड देंगे, देखो बहुत सिंपल सी बात है यार, रूपी कार्ड या रुपे कार्ड या मास्टर कार्ड बन क्यों रहे हैं, बहुत सिंपल है। देखो अगर मैं कहूँगा एसबीआई ने एसबीआई कार्ड निकाला, सपोज एसबीआई कार्ड निकाला, अब वो किस में चलेगा, सिर्फ एसबीआई वाले में चलेगा। अब ज़रूरी नहीं कि यार अब दुकान वाले को क्या रखना पड़ेगा, SBI point of sale, Punjab National Bank point of sale, Almora Urban Bank point, मतलब इतने सारे बैंक के अपने अपने कार्ड होंगे, क्योंकि एक्सेस नहीं मिल पाएगी, बहुत ज़्यादा नेटवर्क उनको पहले से ही कनेक्ट करना पड़ेगा। अब हुआ क्या, फिर इसके बाद आते हैं अपने इंटरमीडिएटरी, जैसे मास्टर कार्ड, वीज़ा कार्ड। अब ये लोग क्या कहते हैं बैंक से, आप लोग एनुअली मुझे कुछ रुपया दो, हम आपके लिए कार्ड बना के देते हैं, ताकि आपके जो कस्टमर होंगे हमारे एटीएम कार्ड से कहीं से भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। क्योंकि जो master card, Visa card, RuPay card होता है, सभी बैंक के साथ इनको बस लिस्टिंग करनी पड़ती है। इसके बाद आप अपने किसी भी एटीएम कार्ड ले जाओ, एक्सेस कर पाओगे, ठीक है। तो ये होता है। तो बैंक इसके रिस्पॉन्स में रुपे कार्ड वालों को रुपए तो गवर्नमेंट का ही है, भारत सरकार का है, फिर भी बैंक पेमेंट करेगी। मास्टर कार्ड, वीज़ा, इन सबको पेमेंट करता है एनुअली, एक साल में कुछ रुपया, ठीक है। अभी हम ये कर रहे हैं कि हम मास्टर कार्ड, वीज़ा कार्ड को नहीं बल्कि अपने भारतीय कार्ड रुपे कार्ड को बहुत ज़्यादा क्या कर रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं। ऐसे रेलवे में बहुत ज़्यादा चीज़ें बोली गई। रेलवे के जो बारह लाख वर्क फोर्स है, तो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे और वहाँ के मिनिस्टर ने ये बोला कि जितने भी सभी लोगों के जो डेबिट कार्ड, एटीएम कार्ड हैं उनको चेंज करके रुपे कार्ड में बदलो। ओके, रुपे कार्ड क्यों, आप सबको पता है, RuPay is a product of NPCI, National Payment Corporation of India, एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है that facilitate retail payment and acclaimed to be India first of its kind global card payment. बहुत बार रुपे कार्ड भी आप ले जाओगे, अब धीरे धीरे वो भी नेटवर्क बना रहा है। अगर आप स्वीडन जाते हो, स्विट्ज़रलैंड जाते हो, यूएई जाते हो, तो आपका रुपे कार्ड एक्सेप्ट हो जाता है। तो रुपे कार्ड भी क्लेम करता है कि हम पहले ग्लोबल कार्ड पेमेंट हैं with wide acceptance across ATM, e commerce platform और पॉइंट ऑफ सेल मशीन में हम एक्सेप्ट हो जाएंगे। पर पहले क्या होता था, बहुत बार अगर आप जैसे आपने बहुत बार एक्सपीरियंस नहीं भी किया होगा तो मैं बताता हूँ। जैसे अगर आप पबजी खेल रहे हो, ठीक है, बहुत लोगों ने नहीं भी खेला होगा, बहुत लोगों ने खेला भी होगा। चलो एक पबजी का एग्जाम्पल ले लेते हैं, आ, दूसरा एक ऐसी वेबसाइट का एग्जाम्पल लेते हैं या एक ऐसी एप्लीकेशन का एग्जाम्पल लेते हैं जो यूएसए की है। अगर जब रुपे कार्ड से आप पेमेंट करोगे वो डिक्लाइन कर देगा, आपसे बोलेगा नहीं रुपे कार्ड मत लाओ, आप वीज़ा कार्ड लाओ, क्योंकि यूएसए में चलेगा ही नहीं ना रुपे कार्ड। आप जब मास्टर कार्ड वाले एटीएम से करोगे तब पबजी के कुछ कॉइन्स ले पाओगे, वो जो ड्रेस वगैरह होती है तब ले पाओगे। जो गेम है, पबजी एक गेम है, बहुत सारे लोगों को नहीं भी पता रहता है, ठीक है। और दूसरा, बहुत सारी जो वेबसाइट हैं जो यूएसए वाली वेबसाइट हैं, तो वो अगर कार्ड पेमेंट सपोज मान के चलो आपको कन्वर्ट करना है इंग्लिश से हिंदी, इंग्लिश से हिंदी, और किसी एक यूएसए वाले बंदे की वेबसाइट है, वो बोल रहा है कि मेंबरशिप एक साल की मेंबरशिप ले लो नाइन्टी नाइन रुपीज़ की और फ्री में एक साल तक कन्वर्ट कर लो आप, ठीक है, आपका मन करा, ठीक है। तो आपके पास एटीएम कार्ड है, आप कहोगे मेरे पास तो रुपे कार्ड है, वो कहेगा रुपे कार्ड मैं एक्सेप्ट ही नहीं करता हूँ क्योंकि ये यूएसए में चलता ही नहीं है। फिर वो कहेगा आपसे मास्टर कार्ड या वीज़ा कार्ड लाओ, ठीक है। तो I think आपको समझ में आ गया होगा कि पेमेंट गेटवे क्या होता है। बट इसके रिस्पेक्ट में हमें एक तो रुपे कार्ड पढ़ लेना है, थोड़ा सा मैं जानकारी दे देता हूँ, एक एनपीसीआई के बारे में जानकारी देता हूँ जो आपसे हमेशा पूछा जाएगा। तो इस पूरी न्यूज़ से यही है। और अभी हमारी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे बोल रही है कि सभी बारह लाख लोगों के ही एसबीआई में जाके कि आप रुपे कार्ड में बदलो सबको, ठीक है, मास्टर कार्ड को रिटर्न करो रुपे कार्ड में, ताकि भारतीय प्रमोट होनी चाहिए। ऐसा क्यों? आप सबको पता, आत्म भारत निर्भ आत्मनिर्भर भारत अभियान और डिजिटल इंडिया जो है उसके वजह से हम भारतीय सेल्फ रिलायंस को प्रमोट कर रहे हैं। नाउ आप बात करते हैं NPCI. UPSC general studies paper three economy में पूछा जा सकता है, UPSC asked question based on NPCI already, ठीक है।
एनपीसीआई एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है, जितने भी रिटेल पेमेंट होती है या सेटलमेंट सिस्टम होता है भारत में, एनपीसीआई ऑपरेट करती है। जैसे डेली के बेसिस पर होता है ना, आप कहीं पर जा रहे हो, आपको चलो कुछ खरीदना है तो कार्ड स्वाइप कर लो, दो सौ रुपये का तीन सौ रुपये का चीज़ कार्ड स्वाइप कर लो, तो यही होती है रिटेल पेमेंट। एनपीसीआई एक इनिशिएटिव है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का और आईबीए का, इंडियाज इंडियन बैंक एसोसिएशन का। Under the provision of payment and settlement system act 2007 के बेसिस पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एनपीसीआई शुरू किया। ओके, ये नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी है। Company is focused on bringing innovation in the retail payment system through the use of technology. Initial promoter जो थे एनपीसीआई के बहुत सारे बैंक थे, जैसे एसबीआई है, पीएनबी है, Canara bank of Baroda, Union Bank of India, ये सब बैंक थे। ठीक है, अब एनपीसीआई बहुत सारी चीज़ें ऑफर करती हैं। सबसे पहले IMPS, AEPS, CTS, cheque truncation system, but हमें पढ़ना है ये रुपे कार्ड वाला। RuPay is a new card payment system launch to satisfy RBI vision to offer a domestic open loop and multilateral system. Okay, तो रुपे कार्ड है, एनएसीएच है, एपीबीएस है। जो आपके पास किसी के पास एंड्रॉयड फ़ोन नहीं होता ना, तो एनपीसीआई यहाँ पर से भी आप ट्रांजैक्शन कर सकते हो। आपने स्टार नाइन्टी नाइन हैश दबाना कभी अपने जो छोटू सा फ़ोन होता है ना नोकिया का, उस पर यूपीआई, आप अगर गूगल पे या फ़ोन पे से यूपीआई आईडी से पेमेंट कर रहे हैं तो वो भी एनपीसीआई ऑपरेट करता है। ओके, भारत क्यूआर है, भीम ऐप है, एनईटीसी है, ये सब चीज़ें ऑफर करने वाला कौन है? एनपीसीआई ही करवाता है। रुपे कार्ड स्कीम क्या है? First of its kind domestic debit card और क्रेडिट कार्ड पेमेंट है। अब ग्लोबल जो कार्ड भी बनने का ये दावा कर रहा है। रुपे कार्ड रूपी और पेमेंट से बना है और अगर आप ट्रांजैक्शन करते हो सिंगापुर, भूटान, यूएई, बहरीन और सऊदी अरेबिया में तो रुपे कार्ड आपका चल जाएगा। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ आती है, India backs the Maldives on United Nation role. India हमेशा मालदीव्स को सपोर्ट करता आया है। मालदीव्स इंडियन ओशन रीजन में है, एक आइलैंड छोटा सा। नाउ इंडियन ओशन रीजन को फ्री नेविगेबल बनाने के लिए हमें मालदीव्स का सपोर्ट चाहिए, इसलिए हम मालदीव्स को भी सपोर्ट करते रहे हैं। चाहे इंडियन ओशियन रीजनल एसोसिएशन हो या रिम एसोसिएशन हो, हमने मालदीव्स को सपोर्ट किया है। मालदीव्स ने फिर से कॉमनवेल्थ को ज्वाइन किया है। The Maldives rejoin the Commonwealth in Feb 2020। Commonwealth क्या है? बहुत सिंपल सी बात है, कुछ नहीं है। जब ईस्ट इंडिया कंपनी के बाद ब्रिटिशर्स आए तो जिस जिस जगह पर ब्रिटिशर्स ने रूल किया था उन उन कंट्रीज़ का एक ग्रुप था जिसे कॉमनवेल्थ बोला गया था। ठीक है, हालांकि मालदीव्स ने क्विट किया था, 2020 में फिर से ज्वाइन कर लिया है। और मिस्टर जयशंकर हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर है, उन्होंने एक लाख एडिशनल डोजेज कोविड नाइन्टीन की फिर से मालदीव्स को दी। बट यहाँ पर आता है इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन या रीजनल एसोसिएशन, ये बॉडी पूछी जाती है। आपसे ये पूछा जा सकता है आईओरा के बारे में, ये क्या है, इसको डिस्कस कर लेते हैं। न्यूज़ में क्या है, IORA, Indian Ocean Rim Association, study क्या करनी है आयोरा के बारे में, कॉन्टेक्स्ट क्या था। आ, सबसे पहले तो एक यार एक मीटिंग होती है हमारे नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी और आयोरा के बीच में, और nineteenth Indian Ocean Rim Association कहाँ होती है, अबू धाबी में, under the theme of promoting shared destiny and path to prosperity in the Indian Ocean में प्रॉस्पेरिटी लाने के लिए। आयोरा है क्या, Indian Ocean Rim Association setup किया था, objective of strengthening regional cooperation sustainable development. Indian Ocean region में जो वहाँ के लिटोरल कंट्रीज़ हैं, रीजनल कॉपरेशन बढ़ाना और सस्टेनेबल डेवलपमेंट। आयोरा एक रीजनल फॉरम है, ट्राइपेट्राइट इन नेचर है, जिसमें गवर्नमेंट मतलब सरकारी रिप्रेजेंटेटिव तो आते हैं, बिजनेसमैन के रिप्रेजेंटेटिव आते हैं और एकेडमिया के भी आते हैं, जो रिसर्चर होते हैं वो सब मिलके काम करते हैं यहाँ पर। It is based on the principle of open regionalism for strengthening economic cooperation बढ़ाना है। इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, ईरान, इंडोनेशिया, जो भी इंडियन ओशन रीजन के लिटोरल कंट्रीज है ना, जो चिपकी हुई हैं इंडियन ओशन रीजन में है, वो सब इसके पार्ट होंगे। सिग्निफिकेंस क्या है, वही है इंडियन ओशन का जो पोटेंशियल है उसको अनटैप करना। Nearly five decades ago aftermath of decolonisation the attempt to bring together Indian Ocean states को एक साथ लाना, वो इकोनॉमिक सस्टेनेबल तरीके से मिलके वो काम करने वाले हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट है Modi Morrison discuss media bill. अब देखिए मीडिया बिल के बारे में डिस्कशन हो रहा है, आप सबको पता है ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रेलिया सरकार और टेक जाइंट फेसबुक और गूगल में अभी क्या चल रहा है। गूगल ने तो ये भी बोला है, वार्निंग दी थी ऑस्ट्रेलिया में कि हम गूगल सर्च को ही बैन कर देंगे। दूसरा फेसबुक ने अ, अभी, अभी ऑस्ट्रेलिया में बहुत मास नंबर पर लोग अ, जो है अनइंस्टॉल कर रहे हैं फेसबुक को। इसके पीछे एक रीज़न है, कभी आप फेसबुक चलाते होंगे तो आपको ये देखने को मिलता है फेसबुक कभी-कभी न्यूज़ दे देता है अपनी स्टोरी फीड में। अब इसके पीछे कौन काम कर रहा है, ऑस्ट्रेलिया के जर्नलिस्ट काम कर रहे हैं जो रिपोर्टिंग करते हैं। अब ऑस्ट्रेलिया सरकार का ये कहना है कि यार फेसबुक को अगर आप अपनी न्यूज़ फीड में यूज़ कर रहे हो तो, तो इसके बेसिस पे गूगल और फेसबुक ये कहते हैं जो भी काम कर रहे हैं बैकएंड में जर्नलिस्ट, उनको पैसा देना चाहिए, ऑस्ट्रेलियन सरकार ने बोला। ओके, और फेसबुक और गूगल इसको फ्री में दिखा रहे हैं, ठीक है। तो ये पूरा मुद्दा आता है इस पे। जो मॉरिसन है ऑस्ट्रेलियन प्राइम मिनिस्टर हैं, प्राइम मिनिस्टर मोदी के साथ भी ये चीज़ें डिस्कस करते हैं कि एक नया बिल को पूरे वर्ल्ड वाइड स्टडी किया जा रहा है। इस बिल के अकॉर्डिंग क्या होगा, जो बड़े-बड़े टेक जाइंट हैं फेसबुक और गूगल हैं, उस सरकार के न्यूज़ एजेंसीज को पैसा देंगे या उस सरकार को पैसा देंगे जिसकी ये न्यूज़ को यूज़ कर रहे हैं, जो फेसबुक वाले होते हैं और गूगल वाले होते हैं। Under the news media and digital platform mandatory bargaining code bill 2020, tech and social media giants such as Facebook and Google will have to pay local News outlet for using their, उनके कंटेंट को यूज़ करने के लिए पैसा देंगे। अब हालांकि बाद में हम बात करेंगे जब ये पैसा देने लगेंगे। Now next news आती है promote Indian language, Venkaiah. International mother language day है आज, और यहाँ राज्यसभा के जो चेयरमैन हैं एम वेंकैया नायडू, उन्होंने ये बोला पूरे अपर हाउस से, राज्यसभा से, कि आप लोग क्या करो, इंडियन लैंग्वेज को क्या करो, प्रमोट करो, हमें प्रिजर्व करना है। ऐसा क्यों बोला कि भारत में करीबन करीबन 19,500 लैंग्वेजेस हैं, डायलेक्ट्स हैं अलग-अलग, एक ही बोली होती है और उसको अलग-अलग तरीके से बोला जाता है, बट 200 से ऐसी ज़्यादा लैंग्वेज हैं जो इमीडिएट एक्सटेंशन में है, जिनको अब बोलना ही लोग पसंद नहीं कर रहे हैं या नहीं बोल रहे हैं। Okay, language were being the driven to extinction, he said, because of the mindset of looking down upon regional language and wearing the linguistic badge of competence in the English as a false sign of the superiority. बहुत सारे लोग यही सोचते हैं कि हम इंग्लिश सुपीरियर लैंग्वेज है, आ, किसके बेसिस पर, जो दूसरे रीजनल लैंग्वेज होती हैं उसके कंपैरिजन में, जो कि एक बहुत ज़्यादा गलत बात है। तो हमें अपनी रीजनल लैंग्वेज को प्रमोट करना चाहिए। फिर वर्ल्ड लेवल के बारे में बात करते हैं, वही म्यांमार में प्रोटेस्ट चल रहा है, फेसबुक और ऑस्ट्रेलिया का ये सब चीज़ें चल रहा है, ये मैं डिस्कस कर चुका हूँ और कुछ यहाँ पर ज़्यादा जानने को नहीं है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी में कुछ इंपॉर्टेंट प्रीलिम्स के लिए तो नहीं है, बट यहाँ पर मेंस के लिए है कि wettest place on earth seas decreasing. आपने चेरापूंजी मानसुरम का नाम सुना होगा जो वेटेस्ट प्लेस है, और 10,000 मिलीमीटर की रेनफॉल होती है एक साल में। अब यहाँ पर ये बोला जा रहा है changes in the Indian Ocean temperature, Indian Ocean temperature के चेंज होने के कारण ये सब यहाँ पर रेनफॉल कम हुई है, जिसके वजह से वहाँ की जो क्रॉप है, क्रॉप यील्ड है, वेजिटेशन है, वो भी कम हुई है नॉर्थ ईस्ट इंडिया में। तो मेन मेंस में डायरेक्ट ही यहाँ पर रीज़न दे सकते हो कि क्लाइमेट से क्या इंपैक्ट पड़ा। आप कहोगे इंडियन ओशन रीजन का टेम्परेचर, इंडियन ओशन का टेम्परेचर कम या ज़्यादा हुआ है, उसके चेंज होने की वजह से जो जहाँ पर वेटेस्ट प्लेस है अर्थ का मानसुरम, वहाँ पर बारिश कम हुई है और वेजिटेशन कम हुई है। तो ये सिर्फ मेंस के लिए एक एग्जाम्पल है। ओके, उसके बाद यहाँ पर वॉश है, वाटर सैनिटेशन हाइजीन हमें करनी चाहिए, लोगों को स्वच्छ पानी देना चाहिए। ऐसा क्यों? क्योंकि एक डब्ल्यू एच ओ की यहाँ पर एक रिपोर्ट आती है कि यहाँ पर ये बोला जा रहा है करीबन करीबन 8,27,000 लोग ऐसे हैं जो मारे जाते हैं as a result of inadequate water sanitation और हाइजीन ईच ईयर। हर साल 8 लाख लोग, सोचो ठीक है कितना ज़्यादा नंबर है। तो हमें वॉश का ध्यान देना चाहिए। तो आज के साइंस एंड टेक्नोलॉजी में सिर्फ मेंस की यहाँ पर बातें की गई थी। Perseverance to search for sign of life, NASA का परसीवरेंस कल मैंने डिटेल में ये कराया था, जिसने कल की वीडियो नहीं देखी वो आज देख लो, मार्स के मिशन के बारे में कराया था, ठीक है, तो ये डिटेल में डिस्कस हो चुका है।
यहाँ पर आज फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में क्यों पब्लिक सेक्टर, जब ये डिटेल में एडिटोरियल में पब्लिश होगा, यहाँ पर उतनी ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं किया गया है, मैं फिर भी कॉन्टेक्स्ट बता देता हूँ। फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी की आपने तो स्टेटमेंट देखा होगा, उन्होंने ये बोला होगा, उन्होंने ये बोला है कि कुछ ही सेक्टर को छोड़ के, तीन से चार सेक्टर को छोड़ के हम सभी चीज़ को प्राइवेटाइज करेंगे। ओके, बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे atomic energy, space, defence, transport, telecommunication में, इसमें बेयर मिनिमम प्रेजेंस होगी प्राइवेट सेक्टर की, ठीक है। बाकी हर चीज़ को रेस्ट ऑफ अमाउंट को हम क्या करेंगे, प्राइवेटाइज करेंगे। जिसमें एयर इंडिया के बारे में पहले से ही चलते आ रहा था, पहले 76 परसेंट फिर 100 परसेंट स्टेक सेल के बारे में बात की गई, बट यहाँ पर इस पूरे एडिटोरियल में ज़्यादा इंफॉर्मेशन दी नहीं गई है। जब ये एडिटोरियल आएगा डिसइन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब होता है जो पब्लिक शेयर होते हैं उसको क्या करेंगे, प्राइवेट लोगों को सेल किए जाएंगे, इसके बेसिस पर सरकार को या सरकार रेवेन्यू जनरेट कर पाएगी। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे, बाकी पूरे संडे का न्यूज़ और आर्टिकल पढ़ चुके हैं। तो आज का एंड कोट क्या रखेंगे, संडे फंडे, ठीक है, जो डेली का संडे होता है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।